Hello friends, welcome back to my channel. मैं स्मिता, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी अच्छे होंगे। आज के वीडियो
मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ एक बहुत ही बेहतरीन मसाले की रेसिपी, जिसे आप घर पर बहुत आसान तरीके से बनाकर रख सकते हैं और इसे आप किसी भी सूखी सब्जी में, ग्रेवी में या कुछ भी आप मसालेदार बनाना चाहते हैं जिसका टेस्ट इन्हांस करना चाहते हैं उसमें आप इसे ऐड कर सकते हैं। और इस मसाले का नाम है Masalae-Magic, यानी कि जिस भी रेसिपी में आप ये डालेंगे उसमें ये मैजिक का काम करेगा। और maggi का जो Masalae-Magic मार्केट में आता है ये बिल्कुल उसी से मिलता जुलता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं ये वीडियो। उम्मीद करती हूँ आपको ज़रूर पसंद आएगा। अगर आपको पसंद आता है ये वीडियो तो लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपना फीडबैक शेयर करना नहीं भूलें। ये जो Masalae-Magic है इसमें कुछ खड़े मसाले होते हैं जिन्हें हम ड्राई रोस्ट करेंगे। पहले मैं वो आपको बता देती हूँ। तो यहाँ पर वन टेबल स्पून मेरे पास ये है, तो इसी से हम मेज़र करके थ्री टेबल स्पून ले रहे हैं मोटा धनिया, जो खड़ा धनिया आता है ये ले लिया है मैंने। वन टेबल स्पून मैंने लिया है जीरा। आप यहाँ पे आधा शाही जीरा और एक नॉर्मल जीरा जो आता है वो ले सकते हैं। मैंने सिर्फ जीरा लिया है जो नॉर्मल हम घर में यूज़ करते हैं। एक टेबल स्पून ही मैंने सौंफ ली है जो अचारी सौंफ होती है। उसके साथ ही मैंने तीन सूखी मिर्चें ली हैं। साथ ही मैंने लिया है वन फोर टीस्पून मेथी दाना, बिल्कुल कम लेना है आपको मेथी दाना। इसके साथ ही हम यूज़ करेंगे दस से बारह लौंग के, एक छोटा टुकड़ा दालचीनी का, जायफल जितना बड़ा पीस होता है उसका वन फोर्थ आप ले लें, वो हमें यूज़ करना है। साथ ही हमें यूज़ करनी है काली मिर्च, तो काली मिर्च वन टीस्पून मैंने यहाँ पे ली है, या आप सात आठ दाने ले सकते हैं। चार हरी इलायची ली हैं। ये जो नौ मसाले हैं ये हमारे पास मोटे हैं, तो इन्हें हम ड्राई रोस्ट करेंगे फिर ग्राइंड करेंगे। तो ये प्लेट मैं अलग रख रही हूँ। नेक्स्ट जो प्लेट हम लेंगे इसमें हम सारे पाउडर मसाले लेंगे जो हमारी किचन में नॉर्मली पाउडर फॉर्म में होते हैं। तो उसमें से सबसे पहले यहाँ पे मैं ले रही हूँ वन टीस्पून हल्दी पाउडर, वन टीस्पून देगी मिर्च या फिर कश्मीरी मिर्च जो कलर ऐड करेगी इसमें। हाफ टेबल स्पून मैंने लिया है नमक, हाफ टेबल स्पून ही मैंने लिया है शुगर, आप पाउडर फॉर्म में भी ले सकते हैं। साथ ही हाफ टेबल स्पून मैंने अमचूर पाउडर लिया है, हाफ टेबल स्पून मैंने लिया है ginger powder, half table spoon लिया है onion powder and half table spoon ही मैंने लिया है गार्लिक पाउडर और हाफ टी स्पून लिया है कॉर्नफ्लावर।
तो इस तरह से इस प्लेट में भी नौ मसाले हमारे आ गए हैं। तो ये जो हमारे पास पाउडर फॉर्म में है, इन्हें हम जस्ट मिक्स करेंगे। पर बाकी जो हमारे पास ड्राई मसाले हैं, उनको हम एक बार अच्छे से तवे पर सेक लेंगे। तो यहाँ पर मैंने एक पैन लिया है और इनको हल्की आंच पे बिल्कुल चलाते हुए इस तरह से रोस्ट कर लेंगे ताकि इसमें एक अच्छा सा क्रंच आ जाए और जो मसाले का ऑयल है वो रिलीज़ होता है तो बहुत अच्छी खुशबू भी आ जाती है मसाले में। तो बस यहाँ पे थोड़ा सा मैंने इसको रोस्ट कर लिया है, कलर नहीं बदलना है। उसके बाद इसे थोड़ा सा इसी तरह से ठंडा किया है मैंने पैन में ही और उसके बाद इसको ले लेंगे एक ग्राइंडिंग जार में और इसे बिल्कुल फाइन पाउडर की तरह पीस लेंगे। इसके साथ यहाँ पर जो शुगर मेरे पास है मैंने मोटी ली है तो ये भी मैं इस टाइम पे इसमें ऐड कर दूँगी ताकि ये भी अच्छे से पिस जाए। और भी कोई मसाला जिसको आपको लगता है कि आपको और थोड़ा सा फाइन करना है, जैसे मेरे पास गार्लिक पाउडर है, अनियन पाउडर है, ये भी थोड़ा सा मोटा मुझे लग रहा है तो इसको मैंने इसके साथ ऐड कर दिया है ताकि ये सारी चीज़ें एक सार हो जाएं। तो यहाँ पर इसको इस तरह से हम चर्न कर लेंगे। चर्न होने के बाद आप देखिए किस तरह का इसका कलर आ गया है। तो ये सारी चीज़ें अच्छे से ग्राइंड हो गई हैं, फाइन है काफ़ी। इसके बाद जो बचे हुए पाउडर मसाले हैं वो भी मैं इसके साथ ही मिक्स कर दूंगी। इस तरह से एक बार अगर पाउडर मसालों को भी मसाले के साथ चर्न कर लेते हैं तो वो बिल्कुल इवनली मिक्स हो जाते हैं। स्पून से आप कितनी भी कोशिश करें वो इधर उधर रह ही जाते हैं। तो यहाँ पर जो सारे मसाले हैं पाउडर मसाले, उनको भी मैं ग्राइंडिंग जार में ले रही हूँ सेम मसाले के साथ में। और अगेन इसको दो तीन बार चला लेंगे हल्का सा पल्स मोड में ताकि ये सारी चीज़ें एक सार हो जाएं, मिक्स हो जाएं। तो यहाँ पर ये मैंने एक बार ऐसे भी चम्मच से मिक्स कर दी हैं और अब इन्हें ग्राइंड कर लेंगे थोड़ा सा। तो इस तरह से ये पाउडर फाइन भी हो जाएगा और सारी चीज़ें एक तरह की हो जाएंगी, कोई मोटी या बारीक नहीं रहेगी। तो इस तरह से आप देखिए कितना बढ़िया ये मसाला रेडी हो गया है और इसकी खुशबू मैं आपको बता नहीं सकती, बहुत ही अमेजिंग आ रही है। इसमें खट्टा मीठा और जितने तरह के भी हमारे स्पाइसेस होते हैं उन सभी का ब्लेंड है, तो बहुत ही अच्छा बनकर आता है। और इस मसाले को आप सब्ज़ी बनने के बाद भी यूज़ कर सकते हैं और बहुत ही अच्छा फ्लेवर उसका बन के आता है। कोई भी ड्राई सब्जी है उसमें आप इसे यूज़ कर सकते हैं। आपने Masalae-Magic जो maggi का आता है उसका ऐड तो देखा ही होगा, कितनी सारी सब्जियों में उसे यूज़ करने के बारे में वो लोग बताते हैं। आप भिंडी की सब्जी, सूखी आलू की सब्जी, आलू गोभी, काफ़ी सारी सब्जियों में इस मसाले को यूज़ कर सकते हैं। तो आप जो रेगुलर अपने मसाले डालते हैं उनकी क्वांटिटी थोड़ी कम करके आप इस मसाले को एंड में थोड़ा सा डाल दें तो बहुत ही अच्छा टेक्सचर आता है। तो यहाँ पर ये मसाले को इस तरह से आप अच्छे से एयर टाइट बॉटल में फिल करके रख दें, छः महीने तक कहीं नहीं जाता है। और इसे आप फ्रिज में ना रख के बाहर ही रख के, क्योंकि रेगुलर बेसिस पे आप हर सब्जी में यूज़ करने वाले हैं। और इसको मैंने इस तरह से लेबल कर लिया है Masalae-Magic लिख कर। और इस तरह से जो भी मसाले आप बनाते हैं उन्हें अगर लेबल कर लेते हैं तो बहुत इजी रहता है मसाले को पहचानना और उसे यूज़ करना।
ये जो हमारा MasalaE-Magic बनकर रेडी हुआ है, बहुत ही अमेजिंग है टेस्ट में और आपकी सब्जी में चार चांद लगा देगा। बट ये मार्केट में मिलने वाले मैगी मसाले की तरह बिल्कुल भी नहीं है। इसमें हमने खट्टे के लिए अमचूर पाउडर का यूज़ किया है, जबकि जो मार्केट में मिलता है उसमें सिट्रिक एसिड यूज़ किया जाता है और काफ़ी सारे प्रिजर्वेटिव भी यूज़ किए जाते होंगे जो लेबल यहाँ पर मेंशन नहीं किया जाता है। बट आप घर पर इस मसाले को बहुत आसान तरीके से अपनी प्रेफरेंस के मसालों के साथ बना सकते हैं। जो आपको पसंद है, जिसका स्ट्रॉन्ग फ्लेवर पसंद है उसको ज़्यादा क्वांटिटी में डाल लें, जो नहीं पसंद उसे कम क्वांटिटी कर लें, जो बिल्कुल भी आपको पसंद नहीं उसे आप स्किप भी कर सकते हैं। तो आप अपने हिसाब से अपने MasalaE-Magic को अपने अकॉर्डिंग बना सकते हैं और बहुत ही अमेजिंग बनता है ये। तो इस तरह से आप भी इस मसाले को एक ट्राई ज़रूर दें और मेरे साथ फीडबैक शेयर करें कि कैसा बना आपका ये मसाला। मैंने ऑलरेडी घर पर बहुत सारे मसाले आपके साथ बनाकर शेयर किए हैं, उनके लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। घर पर बने हुए गरम मसाला, सांभर मसाला, सब्जी मसाला, इनका टेस्ट बहुत अमेजिंग आता है। मार्केट से अगर आप मसाले ख़रीद कर लाते हैं तो उनके साथ इनका कोई कंपैरिजन नहीं है। ये बहुत ही ज़्यादा फ्रेश फ्लेवर वाले होते हैं और इनका अरोमा काफ़ी अच्छा होता है। तो आप ट्राई करें और मेरे साथ फीडबैक शेयर करें। मैं मिलती हूँ आपसे किसी और नई इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तब तक के लिए bye, thank you, thanks for watching, have a nice day.